Hello everyone, welcome back to my channel.
कहाँ कहाँ कहाँ
कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। देखो मम्मा बात कर रही है ना।
कहाँ
तो और बताइए फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? तो ये शाम का टाइम है, मैंने अपना ब्लॉग स्टार्ट कर दिया है और अभी टाइम हो रहा है चार बज रहे हैं। हाँ चार बजे का टाइम है ये। तो मैंने सोचा चलो अपना ब्लॉग स्टार्ट कर देती हूँ। और आरू क्या कर रहे हो? आरू के देखिए मस्ती शुरू है। गंदी बात। अच्छा हाय कर लो, हाय कर लो, सही से बैठो तब ना।
हाय।
<laughs> देखिए आरू का हेयर कट हुआ है, अपना हेयर कट दिखा दो। देखो कुछ मेरा हेयर कट कैसा लग रहा है।
मैं क्या किसी लगा है?
<laughs> हेयर कट अच्छा है?
हाँ हाँ।
हाँ? अच्छा, आरू का हेयर कट मुझे तो अच्छा लग रहा है। ये देखिए अभी कल हुआ है इनका हेयर कट। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं चलती हूँ किचन में और आज मुझे बनाना है पानी पूरी। तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ भी पानी पूरी की receipe share कर देती हूँ। तो चलिए चलते हैं किचन में फिर। और इधर देखिए घर को इन लोगों ने ग्राउंड बना लिया है। घर को एक दोनों ना अस्त व्यस्त करके रख देते हैं। और आप लोगों को बैग वगैरह भी फैला हुआ लग रहा है मेरा, तो हम लोग की पैकिंग होने वाली है क्योंकि हम लोग को घर जाना है दो तीन दिन में। तो बस वही सब बैग वगैरह मैंने निकाल के साफ़ कर दिया था ताकि मतलब रास्ते में जाने के लिए जो है अपना सा जो मतलब पैकिंग वगैरह करना है कर लें। तो फ़िलहाल अभी तो हमारा घर आपको अस्त व्यस्त ही दिखेगा। <laughs> और क्योंकि घर भी जाना है ना, तो फिर जो इधर उधर तैयारी भी करना है, तो सब ऐसे ही काम चल रहा है। और ये दोनों अपना जो मस्ती कर रहे हैं। तो गाइज़ मैं इधर आ गई हूँ किचन में और किचन में मैं बनाने जा रही हूँ पानी पूरी। तो मैंने ना मतलब इसी कटोरी से मैंने जो नाप लिया था, इससे मैंने एक कटोरी सूजी भर के लिया था और ये है मैदा, इससे मैंने हाफ कटोरी लिया था इसी से। तो जो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, मैंने नाप जब लिया था तो मैंने रिकॉर्ड किया था, बट पता है मैंने कैमरा तो लगा दिया बट ऑन करना भूल गई। तो फिर मैं बस ऐसे ही बता रही हूँ। और इसमें मैंने करीब आधा स्पून से कम ही ऑयल डाला है, रिफाइंड ऑयल। तो बस और इसमें कुछ भी नहीं पड़ेगा। इसको डाल के मैं थोड़ा सा मिक्स करके और उसके बाद गुनगुने पानी से मैं इस आटे को लगा लूँगी। और आटा जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, रोटी का आटा लगाते हैं वैसे ही बनेगा, ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ना बहुत ज़्यादा टाइट। तो बस ये है सूजी मैदा और मैंने आपको नाप बता दिया मैंने जितना जितना लिया था। और इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल भी दिखा दिया डाला है। और बस इसको मैं गुनगुने पानी से आटा लगा लूँगी। और इसमें मिर्च, लहसुन और धनिया की पत्ती इसको मुझे पीसना है। तो मैंने इसको मिक्सी में जो है पीस लिया था। और ये मैं पानी बना रही हूँ, पानी पूरी का पानी। तो मैं जो मिर्च था, लाल मिर्च था और लहसुन था और धनिया की पत्ती थी।
तो लहसुन की मात्रा ज़्यादा नहीं थी, बस दो चार कली ही थी और ये सब मैंने पानी डाल के पीस लिया था। अब मैं इसको छान ले रही हूँ ताकि जो इसका जो मतलब फ्लेवर है ये पानी में घुल जाए अच्छे से। नमक, मिर्च और धनिया की नम, सॉरी नमक नहीं है, मिर्च, लहसुन और धनिया की पत्ती का जो फ्लेवर है ना पानी में अच्छे से घुल जाए, वही मैं जो है कर रही हूँ। और ये जो ऊपर का जो मतलब बचा है इसको मैं चाट में डालूँगी, इसको फेंकना नहीं है, इसको भी हम यूज कर सकते हैं। तो इसको मैं यूज करूँगी चाट में। और मैंने मटर जो है बॉयल कर लिया है और कुकर में मैंने जो है बॉयल कर लिया था, मटर भी मेरा पक गया है। तो मैंने सोचा चलो पहले आटा लगा के रख देती हूँ, पंद्रह बीस मिनट वो सेट होगा, तब तक मैं पानी भी बना लेती हूँ। तो पानी में मैंने ये सब डाल दिया है और उसके बाद मैं जा मतलब इसमें डालूँगी जलजीरा पाउडर, करीब एक चम्मच, एक स्पून भर के मैं जल जलजीरा पाउडर इसमें ऐड कर रही हूँ, ये देखिए। और ये जो फ़िल्टर में दिख रहा है ना, मतलब वही है लाल मिर्च, धनिया पत्ती और लहसुन, इसको मैं चाट में ऐड करूँगी। तो उसका फ्लेवर तो पानी में मिल ही गया है, बल्कि ये रेशा वगैरह जो है उसको मैं चाट में ऐड करूँगी। और जलजीरा पाउडर डालने के बाद करीब एक चम्मच, आधा चम्मच मैंने डाल दिया है भुने हुए जीरा का पाउडर, ये देखिए। और मेरे पास इमली नहीं था तो मेरे पास लेमन था, तो मैं हाफ जो है काट के इसको लेमन जूस इसमें ऐड करूँगी। मैंने इसका सीड्स वगैरह निकाल दिया है, तो मैंने आधा ही लेमन लिया है, पूरा नहीं लिया है, नहीं तो खटास ज़्यादा हो जाएगा। जलजीरा पाउडर में भी थोड़ा खटास होता है ना, इसीलिए तो मैंने इसमें हाफ जो है जूस भी डाल दिया, लेमन जूस, ये देखिए। और फिर इसमें मैं डालूँगी काला नमक, ब्लैक सॉल्ट जो होता है ना वही, तो बस काला नमक डालूँगी। और ये हमारा चटपटा सा पानी तैयार है। ये देखिए मैं काला नमक इसमें ऐड कर रही हूँ और बहुत ही खट्टा और तीखा और चटपटा सा फ्लेवर था इसका पानी का। आपके पास इमली वगैरह हो तो डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैंने लेमन का जूस जो है ऐड किया है। और ये हमारा पानी बनके एकदम पूरी तरह से रेडी है, बहुत ही चटपटा पानी बना था। तो बस इधर मेरा आटा भी सेट हो रहा है और मैंने चाट के लिए मटर बॉयल किया था, वो भी पक चुका है लगभग। तो ये देखिए मटर मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, अच्छे से पक गया है। इसमें मैं आलू का ऐड नहीं कर रही हूँ, केवल मटर ही है, सफ़ेद मटर जो होता है ना वही। तो ये इसको थोड़ा सा अच्छे से मैश कर लूँगी और इसके बाद इसको मैंने नमक और हल्दी डाल के बॉयल किया था, बाकी और कुछ नहीं डाला है इसमें। बाकी मैं ऊपर से इसमें ऐड करूँगी चाट में, मटर वाली चाट है ये। और इधर पानी भी रेडी हो गया है तो मैंने इसको ढक के एक तरफ साइड में रख दिया है। और उसके बाद फिर मैं मटर की तैयारी कर लेती हूँ।
और आटा भी मेरा सेट हो चुका है। अच्छे से मैंने इसको ढक के करीब पंद्रह बीस मिनट, पंद्रह मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था। पानी पूरी का जो आटा मैंने लगाया था ना, उसको मैंने पंद्रह मिनट के लिए ढक के छोड़ दिया था। ये देखिए अच्छे से सेट हो चुका है। और इसको मतलब बेलने से पहले ही ना इसको एक बार और अच्छे से मसल लें पानी पूरी बनाते समय। इसको खूब अच्छे से मसल मसल के फिर इसका जो है पानी पूरी बनाएँ। और अच्छे से सेट हो गया था। सूजी है ना तो सूजी फूलता भी है इसमें तो बहुत अच्छे से आटा लगा भी था। लेकिन एक बात याद रखना आप लोग, गुनगुने पानी से ही आटा लगाना इसको, नॉर्मल पानी से नहीं। तो मैं किसी सांचे या मतलब कुछ से नहीं बना रही हूँ, मैं नॉर्मल ऐसे छोटी छोटी मतलब पूरियों की तरह बेल के ही पानी पूरी बनाऊँगी। ये देखिए मैंने छोटे छोटे टुकड़े ले लिए हैं और इसी तरह मैं काट के और छोटी छोटी पूरियाँ बेल लेती हूँ। तो मैं इसी तरह सारी जो है ऐसे छोटी छोटी पूरियों की तरह मैं बेल लूँगी, ना बहुत मोटा ना बहुत ज़्यादा पतला, नॉर्मल में रहेगा। और बेल के मैंने एक साइड में रख लिया है और कढ़ाई गर्म हो रहा है। और ये हमारा मटर अच्छे से सेट मतलब तैयार हो गया था। तो इसमें मैं वही जो बचा था ना, मैंने पानी में जो डाला था मसाला, वही बचा था, तो मैं इसको ऐड कर रही हूँ।
और मटर को मैंने पहले बताया, मैंने थोड़ा सा हल्दी नमक डाल के केवल बॉयल किया था। बस ये मसाला मैंने डाल के और थोड़ा सा इसमें मैंने लेमन जूस भी ऐड कर दिया है जो बचा था। और ये थोड़ा सा धनिया की पत्ती है, इसको भी ऐड कर दिया है। और उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा इसमें भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल रही हूँ, ये देखिए। और थोड़ा सा इसमें जाएगा नमक, काला नमक। और ये हमारा अच्छे से चाट चाट जो है तैयार है। बहुत ही अच्छा चाट बना था, मटर चाट। और एक्चुअली ये इसमें मैंने आलू आलू वगैरह बॉयल नहीं किया था, केवल ये मटर ही है। और बहुत ही चटपटा सा चाट था मटर का मटर का। और उसके बाद मैं काला नमक डालना भूल गई तो फिर मैं थोड़ा सा ऊपर से डाल रही हूँ काला नमक। इसमें मैंने थोड़ा सा सादा नमक डाला था, बट हल्का था तो मैंने थोड़ा सा काला नमक भी ऐड कर दिया। और ये देखिए चाट एकदम रेडी है। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा प्याज डालूँगी और थोड़ा सा लास्ट में यही जो पानी पूरी बनता है ना, इसको मैं क्रश करके डालूँगी लास्ट में। बाकी ये एकदम चाट हमारा रेडी है। अब मैं इसमें जो है डाल रही हूँ ऑयल, ये है रिफाइंड ऑयल। एक्चुअली मैंने कढ़ाई में ना कुछ पूड़ी वगैरह तला था तो ऑयल बचा था, तो मैंने सोचा चलो उस कढ़ाई से इसमें थोड़ा सा डाल देती हूँ। उसके बाद वो कढ़ाई मैं साफ़ कर लूँगी और इसके बाद फिर मैं इसमें से डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल। वो थोड़ा सा मैंने डाला ना कढ़ाई में थोड़ा मेरे था, तो इधर मैं पूरियाँ ऐसे जो है बना ले रही हूँ। इतना मैंने बना लिया है तो फटाफट से मैं इसी तरह बना ले रही हूँ। मैंने हाथ से ही इसी तरह गोल गोल बेल लिया है छोटी छोटी पूरियों की तरह, ये देखिए। और उसके बाद ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए फिर मैं जो है पानी पूरी बना लेती हूँ, पूरियाँ जो है बना लेती हूँ। तो मसल मसल के आटा ना थोड़ा सूखने लगता है, तो मैंने आप गीले कपड़े से ढक दीजिए, मैंने ढका नहीं था तो मैं फिर मसल रही थी। और इधर ऑयल जो है अच्छे से गर्म हो गया है, इसको मैं चेक कर लेती हूँ। तो मैं वही थोड़ा सा आटा ना डाल के थोड़ा सा ऐसे चेक कर लेती हूँ। और ये देखिए तैर के ऊपर आ गया है अच्छे से, ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। और जब पूरियाँ हम डालें ना तो ऑयल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए, बाद में हम इसको स्लो कर सकते हैं ताकि अच्छे से क्रिस्पी सा बन जाए। तो ये देखिए अच्छे से हमारा ऑयल गर्म हो गया था, तो मैं पूरियों को उठा उठा के मतलब तल ले रही हूँ। और आप देख सकते हैं एक भी पूरी ऐसी नहीं है जो मतलब फूली ना हो, अच्छे से कैसे फूल रही है डिब्बे की तरह। ये देखिए जैसे जैसे मैं डाल रही हूँ वैसे वैसे फूलती जा रही है, आप लोग देख सकते हैं। आटा भी अच्छे से लगा है। और एक चीज़, पानी पूरी बनाते समय हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जैसे हम पूरियाँ बेल बेल के रखे हैं ना, उसी साइड से हमें कढ़ाई में डालना है, इसको पलट के नहीं डालना है। आप देख रहे होंगे मैं जैसे नीचे का साइड है ना तो नीचे ही ऑयल में डालेंगे, तो इसको उलट पलट करके नहीं डालना है, डायरेक्ट उठा के इसे कढ़ाई में डाल देना है। और ये देखिए अच्छे से पूरियाँ हमारी फूल फूली फूली सी बनी है।
और खूब क्रिस्पी सा भी बना था, एकदम जैसे ठेले पे बनता है, दुकान पे बनता है ना पानी पूरी, वैसे ही बना था मेरा पानी पूरी। आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। और मैं अभी आपको एक तोड़ के दिखाऊँगी कितना मतलब क्रिस्पी सा बना है। और बहुत लोग बताते हैं कि बाद में जो है नरम पड़ जाता है, बट मेरा नहीं हुआ था, मेरा ऐसे ही क्रिस्पी सा होता है, जैसे जैसे ठंडा होता है ना वैसे और भी क्रिस्पी सा बन जाता है। तो इधर मैंने बारीक बारीक प्याज कर लिया था, कट कर लिया था, और मटर वाले चाट में मैंने प्याज भी ऐड कर दिया है। तो बस पानी भी रेडी है, चाट भी रेडी है और ये फुल्की भी तैयार है। तो फटाफट से मैं इसी तरह बना ले रही हूँ और सबको लगा दे रही हूँ खाने के लिए। ये देखिए, और इसको स्लो आंच पे थोड़ा सा क्रिस्पी सा कर लेना है। पहले हम जो है गैस का फ्लेम तेज़ रखेंगे और बाद में इसको स्लो कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से बन गया है और इसको मैं निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए अच्छे से बन गया है ये। तो अभी मैं आप लोगों को थोड़ा सा तोड़ के दिखाती हूँ इसको। तो ये देखिए कितना क्रिस्पी सा बना है, कितना क्रंची सी आवाज़ आई है इसमें से। बहुत ही परफेक्ट पानी पूरी बने थे। और बस मैं इसी तरह सारा जो है बना लूँगी। और इधर ना मटर की चाट भी रेडी है, मैंने प्याज वगैरह कट कर लिया था, तो मैंने अब मैं सबके लिए लगा रही हूँ खाने के लिए। और वो दो तीन मतलब पूरियाँ ऐसी भी होती है ना कि कभी कभी फूलती ही नहीं हैं, तो जो मतलब थोड़ा बहुत बचा था जो, तो चाट तो ऐसा निकलेगा ही कि जो मतलब फूले भी ना, कितना भी अच्छे से बनाओ। हम रोटियाँ ही बनाते हैं तो कोई कोई हमें, हमारी जो है रोटियाँ फूलती नहीं हैं, तो ये देखिए पानी भी एकदम परफेक्ट रेडी है और इसमें जो मतलब एक दो नहीं फूली थी पानी पूरी, उसको मैंने तोड़ के और इस चाट में मैं ऐड करूँगी मटर वाली चाट में। ये देखिए एक दो आप लोगों को दिख रहा होगा, बाकी और फूला है मतलब कभी कहीं कहीं एक दो नहीं फूला है। और अभी मैं बना रही हूँ पानी पूरी, मैं जस्ट बना रही हूँ और सबको लगा भी रही हूँ खाने के लिए। तो ये देखिए ऊपर से मैंने वही पानी पूरी तोड़ के इसमें चाट में जो है ऐड कर दिया है, ये देखिए। और बहुत ही अच्छा टेस्ट चाट का भी था। तो बस एकदम हमारी पानी पूरी बन के रेडी है और मैं सबके लिए जो है लगा रही हूँ, ये देखिए। तो ये देखिए मैं सबको जो है लगा के दे रही हूँ, सब लोग टेबल पे बैठे हैं और अभी थोड़ा बहुत बनाने को भी है, तो मैंने सोचा जो तैयार है मैं सबके लिए मतलब लगा देती हूँ। तो ये देखिए इसमें मैं चाट भर देती हूँ और ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा प्याज भी डाल देती हूँ। ये देखिए मैंने सब जो है लगा दिया है, चाट भी भर दिया है। अब इसमें मैं पानी जो है ऐड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये पानी पूरी का प्लेट आप लोगों के लिए लगाया है मैंने, तो आ जाइए आप लोग टेस्ट करके बताइए कैसा बना है। और मेरी वीडियो बस इतनी थी, तो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, शेयर भी करना और सब्सक्राइब भी कर लेना। और मैं मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।